नमस्कार दोस्तो आप सबी का हमारे यूट्यूब चैनल राइफएक्स पर हारदिक स्वागत है दोस्तो अगर आपने हमारे चैनल लाइफएक्स को सबसकाइब नहीं किया है तो कीड़ पेहले ही से सबसकाइब करें और हमारे चैनल पर एविलेवल बेल आइकन को एनेबल जूर करें ताकि हमारी आने वाली सबी वीडियो के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो आज हम आपको बताएंगे रात में ये काम करना मतलब मोत को दस्तक देना है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं वरतमान में किसी भी आयूस मू के लोगों का मुवाइल या स्मार्ट फोन से दूर रहना बहुत ज़्यादा कठीन है बच्चे, बड़े और बज़ूर घर कोई आजकल स्मार्ट फोन के आदी है मुवाइल फोन से नद्दी की बनाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा लावदायक सावित होता है लेकिन बहुत कम लोगों को इसके नुकसान की जानकरी है इसका सबसे अधिक नुकसान आपको उस समय होता है जब पूरी संसार चैन से अपने गरों में सोती है बता दे कि Facebook, WhatsApp, YouTube आधी शोशल मीडिया प्लैटफॉर्म आने से मुवाइल फोन की उप्योगता बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और लोग सोते समय भी रात के अंदेरे में मुवाइल फोन चलाते हैं जिसका स्वास्ते पर बहुत ज़्यादा बुरा परवा पड़ता है हाल ही में हुए एक सर्वे में रात में मुवाइल चलाने को लेकर कई नुकसान सामने आये हैं जहां सर्वे में बताया गया है कि इसका मानव दिमाग पर बहुत ज़्यादा बुरा परवा पड़ता है और उन में अटेंशन, डेफिसीट, हाइपर एक्टिविटी, डिसोर्डर यानि कि ADHD के लक्षनुत्पन हो सकते हैं रात में मुवाइल फोन यूज करने पर दिल्चस्पी, नशाखोरी और कानूनी समस्याओं में बृद्धी हो सकती है डोक्टर ने इस शोद को लेकर बोला है कि आज के युवाओं द्वारा रात में मुवाइल फोन चलाना आम बात है इस से अनिंदरा और नीन तूटने जैसी समस्याओं हो सकती है बता दे कि अगर आप लगातार इसके आदी हो रहे हैं तो आपको जल्दी इस सादस से छुटकारा पा लेना चाहिए नहीं तो आपके लिए यह समस्या जान लेवा भी साबित हो सकती है तो दोस्तो ये था मारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि रात में ये काम करना मतलब मोत को दस्तक देना है उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए अगर आपको ये वीडियो फाइदे में लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशे करें इस वीडियो को जाद से जादा शेयर करके जादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाएं लाइक एंड कमेंट करके अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना मत बूले कीप शेरिंग एंड कीप स्पोर्टिंग अस हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नहीं वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग